So Hey What's Up? I hope की जैसे भी होगी बहुत सही होगी आज की स्टोरी अक्षित की अगर आपका भी कोई या एक्सपिरियंस निया जो आप मेरे साथ में शेयर करना चाथो तो आप मुझे एमेल पर या फिर इंस्टरा पर आप मेरे साथ में शेयर कर सकते अब भी भीना time waste के let's start it अक्शित के family में अक्शित के dad और अक्शित के mom में अक्शित के dad का jazi ही कि वह private job करते है तो उनकी पोस्टेंग वगएरा अलग-अलग जगव होती रहती है अलग-अलग jobs मिलती रहती है तो इस बार उनकी job उदेपूर में बनाइन पतुर होता ही और नहीं भी क्योंकि को मतलब किसी को घर बूलाना tenis सब चीजे पसंद नहीं है सो यह होता है कि अब जब अक्षित वगरा वो जो रूम अपने फ्लाइट अंटी कर रहे है अब जब हाउस की लिए तो उन्हें रेंट पे जो दादी जी है वो रूम घर दे दीती है अब वो उपर रहते दादी जी जो अक्षित की फैमिलियों वो होने लग जाती है और तवित इतनी ज्यादा कराब हो जाती है कि उनकी डैथ हो जाती है अब उनकी जैसे डैथ हुई है तो जो दादा जी वो अक्षित की फैमिली को ही मतलब इसकी देखर करनी होती है और तुकि वह रहने वाले रहते हैं वह उसका रहन्त है वह डाइरेक्ट ही जो उनका बेटा है उसको ट्रंस्फेर कर देते हैं तो ऐसा ही चलता है अब उनकी लाइव तीन-चार महीने ऐसे निकल रहा है अब एक टाइम अज़ा ते की अक्षित की भी बॉर्ड्स के एक्जाम आगे तेंथ क्लास में उसके बोट्स के एक्जाम है उसका रूटिन ऐसा है कि वह नाइट में भी लेट तक बढ़ाई करता है और सुबह भी उठके फिर पढ़ने वैड़ जाता है और उसके डैड का ऐसा कि उनकी नाइट सिप्ट है तो वह भी घर पे रहते नहीं तो अक्ष सब्करकिन को कि इचेपंड़ है फिर अक्षित की मॉम आठाल बाता है अब अक्षित नाइट में पढ़ाई कर रहे है उसके नेक्सिट में उप पढ़ाई करते पढ़ाई करते अक्षित वह लग्манग नाइट में जाड़ा बारह हो गया तो अब ऑनृक्षित को दीखते है कि टाइम काफी जाधा हुगया तो उसे सोना है और उसके मौम सब्सुन तर लाइट आए उफ्ससे। वह जैसे एक उत्लब उटने वाला होता है तो उसे दिखते ही कि होलकी लाइट है वह अभी और उन है। उस से काफी बेर्ट लगते है क्योंकि भी जागरी होगी सो अब जैसा अक्षित उथा एक्षित जा रहा हैँ ऊंपिएसे जैसे बाहर देखते हो एक चैर है वह ले रखहू और ऊस्तो युदि कोई भूड़ा आदमे कर तो कोई बूरा आद्मी बैटए हो देखता है कि उलके हाथ में सिगार है सिगार पी रहा है और यह कुछ एक गाना सागार है अक्षित को काफी व्यर्ड लगता है। अच्छित देख रहा है वक्षित तो थोड़ा सब्सक्राइब नाइट में को ना सकता है तो उसे लगते है कि आपता कोई चोर हो चोर बाटेगा तो इसक्राइब नहीं है और इसक्राइब आएगा तो यहां पर बैठेगा क्यों वोगार थोड़ा से तेज करने लग जाते हैं थोड़ा थे तेज और अक्षित को पूरी सुना है अक्षित अपने वापस बैड्रूम में आ गया और ब्लैंकेट वगरा अगर मैं अंदर से लॉक करनूगा तो सुबह ममी भी मुझे जगा नहीं पाइगी तो नहीं बस ऐसी किया और वो बस वो गया कि ब्लैंकेट अगर मैंने ओड लिये तो ब्लैंकेट मुझे बचा लेगी कि मेरा कोई कुछ नहीं कर पाएगा उसलिए ब्लैंकेट ओड़ी अब वो सो रहा है सुने की कोशिस गर रहा है उसके नीन भी आ जाती अब सुबह हुई है सुबह भी उसकी मम आई उसके पास किया अक्षित अक्षित होड़ जाओ कि उसके मम से पहली बेदो कि माम पहले जैना कोई है उसके मम कॉपा हो भाए लगते हैं मं उसे अटाती है क्या हो गया मतलब तो क्या देख लिया तुने तो उत टुझे मैं तो ऐसे देख लिया था ऐसी तो मैं डर गया तो दोसरी मोल रही कोई बात नहीं तो ऐसे पूल के फिर वह अपने एक्जाम्स तो गएरा देने चला गया अब और वह एक्जाम्स देके वापस आया अब नाइट में वह फिर से वही रूटीन वह पढ़ने बैठा अब वह बढ़ रहा है उसे फिर से 12 बज़े का टाइम हो गया है ओ क्षित ने, हम अज़ कुद ने बंद की थी आज कैसे हो रहा है अपुस पूद की तरफ जाते है कि आज मैं देखो आज खेसी तो आज अक्षित वापस गया है तो देख रहे हैं वह आज चेहर है आज वह अक्षित के जेस्ट गीट है इधर ही लगे है वह ऐसे देखते है और जूटा से दीख रहे है कि यह चेहर ठीज कोई दादा जी मतलब बूड़ा आदमे बैट इस ही आगया और उगा रहा है। अक्षिस देख रहा है कि उसकी सीधीन अजह पेरों पे गई है। वह बूड़ा अदमी उसकी पेर बहुत जादा डर गया। अक्षिड लिटरली बहुत ज्यादा श्यूइर करने लगा है चोप दर दोए अब उधर भी जा नी सकता अपने मों के पास में भी अभी अगशिड रही से टेट चिलाता है मम बहुत टेचला तो पूढ़ ज्या झाए इसके मम और बोलती है मॉंम उसके पास मैं जा है प्रवाद में गया तो देखेर कि गुछ यह तो इधर कहीं नहीं पड़ी ऊसे भी काफी वाइड लगता है यह एसा हो सकता है अब मों कुछ बैडरूम में मूबका अब मों भी थोड़ा समझ जाती क्या पता है कुछ हैलोजइशन हो रहा हूँ छीज यह सी को देखती कि पंडिश जी को एक बार बूला ते यह बहुत है तो ऐसे ही होते हैं और जो अक्षित है वह अपने स्कूल चला गया और उसकी मम है पंडिश जी के पास में जाती तो पंडिश जी से भिलते की घर वगएरा दिखाना था पर पंडिश जी किसी काराण वो आज आ नहीं सकते थे और बोला कि मैं कर ला ह तो यह अधर तो रिश वह हैं उन्हें जो अखशित्र canada कर नहीं ड्रèmesic अभी जाओ जाना है तोट यही जैसे शट्रackers करते उस थी नदे उनके पास पर आमनौ से कि अनौन से को लाया तो यह को लुटाते हं कि तो कोल उठाया तो कोल उठाने पर अक्षित्न ना वो नहीं उठा से ऐनकाशित है लाघकर, बास भाड़ और वो फ्सक्त में पीस में पूस्तेगी क्या हों ग्लाई तरु आसिट्हेश जाए किके है अक्षट करों कौरां जो लेंडलोड है उनकी जो रिलेटिव उनका पुला है जो दादा जी वो इटस्पायर हो गया है यह सुनते सारे की सारे डर जाते है और अक्षित सबसे ज्यादा डर्च है क्योंकि अक्षित में ने देखा दो दिन से वह देख रहे होंगे जो उसके डाड है तो थोड़ा सा अब अब घूदा की लगब आपने डिने करते हैं आज अक्षित पढ़ने नहीं बैटा उसी दहा मोम के पास में गया है और डोनों चलेगे और सूरे हैं अब सूरे हैं मतलब सोनी की कोजिस करें पिर इनको लगबग साड़े बारा मिड़नाइट होती है मिड़नाइट वी मैं अब यह सी दिख रहें कि है इफ इनकाच्छ आ बाथ रूम में नल प्रूम में आल pillows व यह विंडो से देख रहें कि विट्व की जी विंडो बायों रार की बाष जू गार्डण गार्डण में टैप भी चैण रहा है अधिसके मॉम को यह सब दिख रहा है तो मॉम देख थे की यह काफी वियर्ड लगता उसके मॉम को है बट अब इस टैम पर यह सब चीज चन रही है तो उसी टैम पर गोल सी नहीं एकडम से एक आवाज आती है अदर एक गुन्वूना निजाना गाने की आवाज आ रही है अब जैसे अक्षित की मौमने गेट बंद करने के बाद में अक्षित की मौमने अक्षित को बहुत तीज गले लगा लिए और मतलब वो दोनों काफी गब्राये हुए जिसे उननों गले लगा है अब अलग सा ही फो फोरक है अब जो बाहर जो आवाज आरे थी चल रहे की और अब जो आवाजे उसकी रूम से ही आने लगी है और वो आवाजे उसके आरे आरे अब उनकी एक्तम बैड के पास में वो आवाजे आ रही है अब उसके शामने गेट यह बैड रूम बैड पे इधर वाली साइड में उसके मॉम सो रही है और जो वोल साइड है वोल साइड में अक्षित सो रहा थे बसलब ऐसे बैट है दोनों चिपे अब उस टाब पे शित के मॉम को लिखते लूग वो आवाज है यहां तक आरे उस से एकदम मतलब की कोई कोई है जो यहां पर उसके गार है यह सुनके अक्षित के मॉम बहुत ज्यादा तेज डर जाती है वह बहुत तेज चिलाती बहुत तेज चिलाती है वह जैस चिलाई हो सब्सक्राइब तो मतलब थोड़ा सुन साल रहती है तो आवाज जल्दी से जाग गया नवर सबी सब्सक्राइब उटकर आता है उटकर आए तो अब अखशित क सुनती है लोग आये इसनोति वह तक अब गर में जाने कि किसी की इम्मत नहीं हो रही है अब क्या होती कि अब जैसे जो आक्षित है उसके मौम अब दूसरों यह मतलब नेवर से उनी के घर पे नाइट स्पेंड करते हैं अब सुबह सबसे पहले यह पंडिजी को बुलाते हैं पंडिजी आएं पंडिची जैसे घर में कदम ही रखते हैं उन्हें वह मतलब एक फील होता है वह सारी चीजे समझ जाते हैं अब अंदर जाते हैं जो अक्षित की मौम वह सारी स्टोरी बताती है तो वह पूछते कि वह चैर का पह है अब वह सबसे पहले चैर वह अब भी मतलब इच होल में नहीं है अभी वह चैर साइड में मतलब जहां पर रखी रहती हैं अब वह उस चैर पर जाते हैं और चैर पर जाकि वह कुछ मंतर हो अगेरा बोलते हैं और कुछ चीजे बोली है और कुछ किसी से बात कर रहे हैं तो वह जैसे आतकी अब अक्षित की मौम के पास में आते हैं वह बोलती हैं कि जो दादा जी वह एक्सपायर हो थे वह अब भी गर में है और इस घर को छोड़के कभी नहीं जाएंगे यह सुनके अक्षित की मौम बहुत डर जाती है अक्षित भी साथ में खड़ा वह भी बहुत डर गया तो अक्षित की मौम पूस्ती है तो फिर क्या हमें यह घर खाली कर देना चीए तो जो प्रिष्ट है वो इनको बोलते कि नहीं आप घर मत खाली करो उनका कहना यह है कि जो दादा जी वो चाहते कि आप अगर इस घर में रह रहे हो तो आप इस घर की पूरी सापसफाई रखो इसे ग्लेन रखो और इसे अपना घर समझ की वैसे रहो पर इस घर में रहने का रेजन उननों ने ये बता है कि जब दादी जी की डैथ होती है तो वो इस घर को छोड़ना नहीं चाहते थे दादाजी बट उनका लड़का उन्हें जवल रस्थी वो ले जाते वेट उनका मन यही पर रहता तो वो अब इस गर को कभी छोड़ना नहीं चाहेंगे और अब जब उनके डैथ हो गई तो आप तो वो बिल्कुल भी नहीं जाने वाद है और जो बताते हैं प्रिष्ट वागेरा से जब उसकी मॉम पूछती है कि यह में कभी हाम वगेरा तो नहीं करेंगे तो प्रिष्ट वोलता है यह आपको तब तक हाम नहीं करेंगे जब तक आप मतलब कुछ इनके अगेंट्स में नहीं करोगे तो ऐसे ही लगवग दो साल तक अक्षित और उसकी फैमली वहीं पर रही थी उसके बाद में लोगों ने चेंज कर दिया था बटी ने किसी ने बाद में हाम भी नहीं किया ना कभी डरा है इन लोगों को तो यह यह एक्षित की स्टोरी थी आई होप कि आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो लाइक शेड जरू करना और सेकेंड दिंग अगर आपको मेरी स्टोरी में अगर कोई भी मतलब इन कंप्लिटीशन मिलती है तो आप मुझे सज़ेस्ट कर सकते हो कि मुझे चीज को कैसे सुदार सको और आप ऐसे सपोर्ट बना ही रखिए अभी के लिए बबाश